जिंदगी की राह में कहीं खो गया है इंसान, मंजिल मिल जाएगी जरा खुद को तो पहचान। हौसलों को कर बुलंद, पूरे होंगे अरमान। ऊंचे हो विचार, मुश्किलों में हो मुस्कान। राजयोग के राज को जान, Zindagi Bane Aasan, Zindagi Bane Aasan, Zindagi Bane Aasan.
नमस्कार, Omshanti. आपका हमारे शो Zindagi Bane Aasan में स्वागत है। तो दर्शकों, हमने एक कोट बहुत ज़्यादा सुना होगा, all glitters is not gold. कई बार हम देखते हैं कि व्यक्ति हमारी बहुत बात सुनते हैं, कहीं लोग हम जो कहते हैं बहुत चुपचाप मान लेते हैं, जिन्हें हम ओबीडियंट भी कहते हैं, और हमें अच्छा भी लगता है कि देखिए ये हमारी सारी बात मान लेते हैं। पर क्या वो अंदर से खुश हैं? क्या उनके अंदर कोई तनाव चल रहा है, नहीं चल रहा? आइए इसके बारे में आज हम चर्चा करते हैं। हमारे साथ हैं doctor Girish Patel. A very warm welcome to you sir.
Om Shanti.
Om Shanti. Sir, हमने जैसे अपने लास्ट एपिसोड्स में चर्चा करी टाइप ए और टाइप बी पर्सनालिटी के ऊपर, पर्सनालिटी है क्या, ड्रॉबैक्स क्या हैं। आज अगर हम थोड़ा सा दर्शकों के साथ डिस्कशन करें टाइप सी और टाइप डी के ऊपर, कि कई बार हम देखते हैं कुछ व्यक्ति बहुत ज़्यादा हमारा कहना मान लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अंदरूनी तनाव रहता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
कई बार कुछ व्यक्ति हैं जो हर बार कुछ ना कुछ उन्हें नेगेटिव चीज़ नज़र आती है किसी भी चीज़ में, वो भी एक अलग तरीके के लोग होते हैं।
हम्म, हाँ, नेचुरली।
तो अगर हम इसमें डिफ्रेंशिएट करें कि ये टाइप सी अलग हो जाता है, टाइप डी अलग हो जाता है, तो what is it exactly?
हम्म, डेफिनेटली। ऐसे देखो सी और डी भी ऐसे अपोजिट है कि भी सी वाला ओबीडियंट है, सब कुछ मानता है, कभी नेगेटिव नहीं बोलेगा, ना नहीं बोलेगा।
अच्छा, हम्म, अच्छा, हम्म, हम्म, हम्म,
डी वाला हम सब नेगेटिव ही ढूंढता रहता है नहीं, उसके संस्कार ही हो गए कि जहां भी गए वो नेगेटिव ही ढूंढेगा, है ना, उससे अच्छा नहीं दिखाई देगा।
अच्छा, हम्म, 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 हम्म,
जैसे कि अभी कपड़े पहनने एक छोटा सा दाग है तो नहीं बोलेगा अच्छा, वो तो बोलेगा वो दाग है देखो आपका, <laughs> तो उसको वही दिखाई देगा नेगेटिव ही वहां पर।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
तो इसके कारण दोनों ऐसे तो अपोजिट है, जैसे ए बी का बोला, सी एंड डी भी ऐसा देखो तो एक प्रकार से अपोजिट है।
हाँ, हाँ, टोटली, हम्म।
हाँ।
और अगर जैसे हम सी की अभी अगर सिर्फ बात करते हैं, आपने जैसे बताया कि बहुत ओबीडियंट होते हैं, तो ऐसा क्या होता है अंदर उनके कि is it कि जैसे मैं अगर अपनी बात ही करूं, मैं हर बार हर चीज़ में हाँ नहीं बोल पाऊंगी, मुझे कहीं ना कहीं शायद ना बोलना पड़ता है, या अंदर से आ, मैं तनाव नहीं रखती, अगर मुझे नहीं कोई चीज़ करनी है मैं बोल देती हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, बोलते हैं, हाँ, नेचुरली।
ऑन the other hand हमने कई लोग देखे हैं जो कि कभी भी ना बोलते ही नहीं हैं, लेकिन फिर at the back of the mind वो कहीं ना कहीं अपसेट भी रहते हैं कि मैं बोल नहीं पाई, मैं कुछ, तो what is it exactly, वो वो चीज़ वो कर कैसे पाते हैं कि हर बार?
हम्म, हम्म, हम्म। करेक्ट हम्म। एक तो ये इश्यू और दूसरा है ना, हमेशा आप हाँ बोलो, परंतु आप प्रैक्टिकली तो नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
सपोज करने भी गए तो आप पर कितना बर्डन आएगा।
हम्म।
आप 24 घंटा भी काम करो तब भी नहीं होगा, है ना।
हम्म। हम्म।
तो अल्टीमेटली वो काम होना नहीं है।
हम्म।
और फिर आप अपने आप को ही कोसेंगे कि मैं बुरा हूँ, देखो मैंने नहीं किया।
हम्म। हम्म।
सामने वाला भी कहेगा तुमने कहा तो था, तुमने किया नहीं, है ना?
हम्म। हम्म।
तो एक तो ये बात, और दूसरा कि भी अंदर में वो चाहता नहीं है, सिर्फ काम करने की बात नहीं है, कुछ और भी बहुत सारे इश्यू हो सकते हैं कि भी बॉस की कोई बिहेवियर आपको पसंद नहीं है कि ना आप उनको बोलते नहीं हो, या तो चलो बॉस छोड़ दो, आपके कलीग्स ही है या परिवार में कि जो आप इक्वल लेवल पर हो, आप शायद उनको बोल सकते हो, लेकिन आप सहन करते जा रहे हो, सहन करते जा रहे हो, तो उस पर भी फिर नेगेटिव प्रभाव पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
या कि भी ना नहीं बोलना ऐसा ही नहीं कि भी ये तुम्हारा व्यवहार बुरा है, समझो सामने वाला गुस्सा करता है तो टाइप सी वाला बोलेगा नहीं कुछ, वो सहन करता रहेगा, वह भी अच्छा नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
बल हम सामने गुस्सा ना करें, परंतु एटलीस्ट ये तो बोले कि देखो आप गुस्सा कर रहे ये सही नहीं है, तुरंत नहीं तो एंड में बोलो, वो गुस्सा कर ले, फिर तो उनको प्यार से तो बताओ कि देखो ये तुमने किया सही नहीं किया, शायद आप खुद भी स्वीकार करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये जो सारा प्रोसेस है ना, उसमें उनको सप्रेस करना पड़ता है।
हम्म।
तो हम सब जानते हैं कि सप्रेशन बुराई है, वो पिस्टन को छोड़ेंगे तो डबल फोर्स से बाहर आएगी, है ना।
हम्म।
और ये भी सप्रेस करने से है ना बहुत सारी बीमारियां भी हो सकती है।
हम्म।
सबसे ज्यादा इफेक्ट है ना हमारी इम्यून सिस्टम पर है कि आप सप्रेस करो फिर इम्यून सिस्टम उल्टा पुल्टा करने लगती है फिर।
हम्म। हम्म। क्या डिजीजेस, अगर मैं इसके बारे में थोड़ा अच्छा।
नहीं, और उस प्रक्रिया में एक तो इन्फेक्शंस उनको ज्यादा होंगे क्योंकि इम्यून रिस्पॉन्स डाउन हो जाएगा, और और ही ज्यादा करो तो उनको कैंसर भी हो सकता है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
भले कैंसर के बहुत सारे कारण है, यही कारण नहीं है, परंतु यह भी एक रीजन है कि जो लोग ज्यादा ही अपने इमोशंस को सप्रेस करते हैं,
हम्म। हम्म। हम्म, तो वो ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है
प्रॉब्लम उनके लिए, मतलब they are prone to cancers.
हम्म। अ, अच्छा, इसमें ना एक मुझे क्वेश्चन जो अभी आया कि अगर हम घर में रह रहे हैं, कई बार हम ऑफिस में तो टाइप ए पर्सनालिटी हैं क्योंकि हम बॉस हैं सपोज, तो हम बहुत ज़्यादा एग्रेशन में आ जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
कई बार हम बहुत अ, एक अग्रेसिवली एजर्टिवली भी हम लोगों को बताते हैं कि हमें ये काम करना है या आप ये करिए वो करिए, गाइड करते हैं।
हम्म, हम्म,
घर आते ही हम टाइप सी पर्सनालिटी बन जाते हैं, जहाँ पे हम सप्रेस कर लेते हैं इमोशंस, हम आगे आ नहीं पाते उठकर।
हम्म, हम्म,
तो उस चीज़ को हम मैनेज कैसे करें? जैसे कई बार हमें लगता है कि अगर हमने इनको कुछ बोल दिया या हमने ना बोल दिया तो रिश्ता खराब हो जाएगा।
करेक्ट है।
तो रिश्ता बचाने के लिए, चाहे वो एक बच्चे के साथ हो या हस्बैंड के साथ हो या वाइफ के साथ हो या बहन माँ के साथ, किसी के साथ भी, हम वो रिश्ता बचाने के लिए अपने इमोशंस को अंदर ही अंदर सप्रेस करते हैं। तो उस चीज़ को हम कैसे डील करें?
जैसे यहाँ जो आपने बताया कि भाई ऑफिस में जो है, क्योंकि आपको कराना है तो आप बोलते हैं।
हम्म।
अभी घर में आप गए और तब क्योंकि आपको ऑर्डर्स लेने हैं, है ना, तो वहां आप टाइप सी में आ जाते हैं।
हम्म, हम्म।
और ये जो उस समय की साइकोलॉजिकल मैकेनिज्म है कि भी हमें ना ये रिश्ता बचाना है, परंतु ये सोचो कि हमारे पर कितनी हार्मफुल इफेक्ट होगी।
हम्म। हम्म।
और एक्चुअली देखो तो रिश्ता नहीं बिगड़ेगा, ये है ना आपका डर है, आपकी असुरक्षा की भावना है।
हम्म। हम्म।
अगर सामने वाला व्यक्ति थोड़ा भी समझदार है, है ना, वो एक्सट्रीम में है तो अलग बात है, वो आपको इमोशनली ब्लैकमेल कर सकता है, हम नाराज हो जाएगा, चार दिन तक बातें ही नहीं करेगा, क्योंकि वो समझ जाते हैं कि ऐसा करने से ये लोग सुधरते हैं,
हम्म। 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 हम्म।
तो वो अलग इश्यू है। उसमें सोचना चाहिए कि वही एबनॉर्मल है, सामने वाला व्यक्ति एबनॉर्मल है तो वो बिगड़े तो भी कोई बात नहीं, परंतु एवरेज अगर वो 75-80% भी नॉर्मल है तो वो रियलाइज करेंगे
हम्म। हम्म। हम्म।
भी ये बोल रहे वो सही बोल रहे हैं, और ना ये पॉसिबल शायद नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
और समझो ना दो घंटे नाराज हुए कोई बात नहीं, क्योंकि तब तो उनको मौका मिलेगा ना उसके ऊपर सोचने का, अपने अपने थॉट्स को चेंज करने का, अपने एटीट्यूड्स को चेंज करने का।
हम्म।
तो इसलिए टाइप सी पर्सनालिटी बिल्कुल अच्छी नहीं।
हम्म।
सिर्फ ये सोचो कि एक युक्तियुक्त रीति से उनको बोलना है।
हम्म।
जैसे सिंपल तो ये कि भी ये मैं आपको बता रही हूँ, शायद आपको बुरा लगेगा या तो आप बुरा मानना नहीं, परंतु ये तुम कर नहीं रहे हो, है ना, तो उसको भी रियलाइजेशन होगा कि भाई ये सही कह रहे हैं, और उन्होंने एकदम गुस्से में नहीं बोल दिया।
हम्म। हम्म।
टाइप ए वाला सीधा चिल्लाएगा उसको।
हम्म। कि थोड़ा सा हमें अच्छे से बोलना, अपने तरीका जो होना चाहिए वो अच्छा होना चाहिए।
हाँ। हाँ, या कहीं बार तो ना एक चीज थोड़ा बाद में भी बोली जा सकती है। जैसे कि आपको किसी ने काम बोला, ये नहीं बोला मैं कर दूंगी, ये बोलो कि भी मुझे और भी सात आठ चीजें करनी है, शायद I am short of time, just मुझे एक दिन दो, कल तक मैं आपको, बताऊंगी, शायद मेरे से नहीं होगा।
हम्म। हम्म। मैं आपको हाँ। हम्म।
तो इसमें फायदा क्या हुआ कि सीधा उनको शौक नहीं लगा कि नहीं करने वाला है। और आपने बोला भी कि भी मैं बिजी हूँ, मेरे पास बहुत सारे काम है, शायद मैं नहीं कर पाऊंगा।
हम्म।
तो वो थोड़ा प्रिपेयर हो गए कि कल सवेरे ना आने वाली है, और फिर कल ना बोल दो, फिर उसको चार दिन तक वो नहीं करो।
हम्म। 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 तो बेसिकली इसका क्रक्स ये है कि हमें ये नहीं सोचना कि दूसरे वाला क्या आगे रिएक्शन दे, हमें युक्ति युक्त होकर हम्म हम्म।
हम्म, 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 हम्म। ये भी तो हमने सोचा है ना कि उनको अपने सीधा ना नहीं बोलना है, कुछ रीति से एक, हाँ हाँ हाँ।
प्यार से हमें अपना पॉइंट रखना है, लेकिन रखना ज़रूर।
और कई चीजों में तो ऐसा भी बोल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये बहुत कॉमन आता है टाइप सी वालों का, उनसे आप पैसा मांगने जाओ ना, ना नहीं बोल सकते, शायद दिक्कत से भी कैसे भी किसको दे देगा वो, हम्म, लेकिन फिर उसको बहुत बड़ी समस्या आती है, क्योंकि सामने वाला देगा नहीं, सामने वाला देगा नहीं, या आप उससे मांग नहीं सकेंगे क्योंकि ऑलरेडी आपकी पर्सनालिटी ऐसी है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हाँ, ये मैंने देखा है बहुत। हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए तब तो ये प्यार से ही बोलना अच्छा है कि भाई ये शायद पॉसिबल नहीं, एक ही दूसरा ये भी तब तो समझा सकते हैं कि भाई एक तो पॉसिबल है, मैं करने भी गया तो और प्रॉब्लम्स होंगे, आपको भी दिक्कत होगी, हमको भी दिक्कत होगी, हमारा संबंध भी बिगड़ जाएगा।
हम्म। हम्म। प्रॉब्लम आ जाएँगे। हम्म।
फिर बोले कुछ भी बोले, उल्टे संबंध तो फिर और बिगड़ते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। सही बोल रहे हैं आप।
आज कई बार है ना हमारे पास बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं कि जो बोलते हैं हमने अपने कोई रिलेटिव को दे दिया, सपोज उनको जो आपने पांच लाख रुपया दे दिया, फिर मांगने जाओ तो बोलते हैं, मांगने का नहीं, <laughs> भाई हमारा तो रिलेशन है कि क्या भाई के लिए इतना तुम नहीं कर सकते हो, तो, तो उल्टा तुम फंस गए।
हम्म। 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 हम्म हम्म। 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 हम्म।
अगर कोई अनजाना व्यक्ति होता उस पर थोड़ा प्रेशर भी डाल सकते, यहाँ तो आप प्रेशर भी नहीं डाल सकते।
हम्म। अपने को आप नहीं बोल सकते हैं।
हाँ, तो बेटर टू से नो।
हम्म।
या तो जब रिश्तेदार को ये सोचने का कि नहीं आया तो भी शायद चलेगा, ऐसी स्थिति हो तो करो, नहीं तो नहीं करो।
हम्म। तो हमें थोड़ा सा असर्टिव होना बहुत ज़रूरी है।
बा- नहीं, एकदम जरूरी है, assertive behaviour is a must.
हम्म। क्योंकि कई बार हमने देखा कि अ, ये जो लोग हैं जो अपने इमोशंस को सप्रेस भी कर लेते हैं, जब इनका इरिटेशन निकलती है बाहर तो बहुत ज़्यादा निकलती है।
हम्म, तो बहुत बुरी तरह से निकलती है। हाँ।
I think एक अ, मैंने अभी कुछ टर्म सुनी थी, पैनिक अटैक्स, ये बहुत ज़्यादा कॉमन रहता है इन्हीं लोगों में, क्योंकि ये अपने इमोशंस सप्रेस करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। ये पैनिक अटैक के और भी कारण हो सकते हैं, क्योंकि उनमें कोई वरीज है, एंग्जाइटी है, कि ना बोलती वो भी पॉसिबल है कि उसने सप्रेस जब आया तब पैनिक के रूप में बाहर आ गया, या तो बहुत ही ज्यादा गुस्से के रूप में आ गया है ना, जाकर के उल्टा सीधा सुना देगा, उल्टा जीवन भर उसका संबंध बिगड़ जाएगा।
अच्छा। हम्म। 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 एकदम से बहुत तेज। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। वो टेम्पररी ठीक कर सकते हैं लेकिन परमानेंटली आपको प्रॉब्लम देगा।
हम्म, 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 हम्म। दूसरे एक टाइप सी वालों को चेंज करना है ना, तो क्या करने का कि थोड़ा ना मेंटली प्रिपेयर होने का,
हम्म। हम्म हम्म।
और सिंपल चीज से आप शुरुआत करो
हम्म।
कि भाई ये, ये चीज में पहले ना बोलना सीखो, फिर उससे थोड़ी डिफिकल्ट है उसमें भी ना बोलो, फिर और भी ज्यादा डिफिकल्ट है नहीं पॉसिबल है तो ना बोलो आप।
हम्म। हम्म।
तो मेरे ख्याल से ना बोलना इज़ not wrong, लेकिन उसको तरीके से बोलना इज़ इम्पोर्टेंट।
हम्म। तरीके से बोलो, हाँ, क्योंकि आप नहीं बोलेंगे ना तो सामने वाले भी फिर वो सीख जाते हैं।
हम्म।
एक कईयों को तो उनको पहले से पता है कैसे हैंडल करना है, कि उसको मालूम भी नहीं है तो भी वो आपकी बिहेवियर से समझ जाएँगे।
हम्म, हम्म। हम्म। तो कई लोग I think आपका फायदा उठा सकते हैं नेगेटिवली।
जैसे हाँ, जैसे नहीं भी माँ बाप और बच्चों के बीच में भी होता है कि भी जो बच्चे टाइप सी के हैं, कहीं ना नहीं बोलते हैं, तो माँ बाप समझ जाते हैं कि ये बच्चे को हैंडल ऐसे किया जा सकता है।
हम्म। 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 मेरे ख्याल से तो भाई जी आजकल मैंने देखा है थोड़ा उल्टा हो गया है।
उल्टा भी है, नहीं नहीं नहीं, किंतु भी कुछ कुछ <laughs> नहीं नहीं, लेकिन अभी भी है, अभी भी पंद्रह परसेंट बीस परसेंट आपको टाइप सी बच्चे भी मिलेंगे कि जो कोई ना वर्णन नहीं करता है।
<laughs> जो बच्चे माँ बाप टाइप सी हो चुके हैं। और हम्म। <laughs> हाँ। हम्म।
जो अपोजिट है ना, वो लोग कंप्लेन करते हैं कि अरे हमारा बच्चा मानता ही नहीं है, उल्टा ही करते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
परंतु जो मान रहे हैं, जो अच्छे हैं, उसका कोई वर्णन नहीं करता है।
हम्म। हम्म। और अगर हम देखें टाइप डी, थोड़ा सा इसमें आते हैं कि कहीं लोगों का अप्रोच नेगेटिव है, स्पेशली एक थोड़ा सा फनी भी लगेगा आपको, लेकिन जो सास बहू का रिलेशन होता है उसमें टाइप डी ही देखा है मैंने।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो <laughs> जो, जो, अ, मोस्टली मदर इन लॉ होती है वो टाइप डी ही हो जाती है अपनी बहू के लिए।
अच्छा,
और अगर आप वही चीज़ उसकी मदर से पूछेंगे, जो लड़की की मदर है, वो उसके लिए बिल्कुल ही तारीफ तारीफ करेंगे।
करेक्ट, हाँ। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो खैर ऑन अ सीरियस साइड अगर हम टाइप डी पर्सनालिटी की बात करें, अ, थोड़ा नेगेटिव अप्रोच जैसे आपने अभी बताया।
हाँ, हाँ, नहीं, पहले तो मैं बोलना भी सब ऐसे नहीं है।
हाँ, अच्छा। हम्म।
क्यों सब ऐसे लगते हैं? क्योंकि भी जो अच्छे हो तो वर्णन नहीं करते।
हम्म, हम्म, हम्म।
समझो आपके पांच छह कलीग्स है, है ना, तो जिनके में प्रॉब्लम है सास का तो वो कंप्लेन करेगी, जिसकी सास अच्छी है वो तो कंप्लेन नहीं करती है।
हम्म, हम्म। कंप्लेंट, हाँ। हम्म, हम्म।
तो हमको अच्छा मैसेज नहीं मिलता है कि भी इनके रिलेशन अच्छे हैं।
एग्जैक्टली, हाँ जी। हम्म।
टीवी सीरियल में हम वही देखते हैं, तो इसलिए हमको ये लगता है कि सभी ऐसे ही होते हैं, विच इज नॉट ट्रू.
हम्म। <laughs> नहीं, नहीं, अगर हम वैसे, अ, जनरली बात करें टाइप डी, अ, के बारे में, तो नेगेटिव, अ, देखना, जैसे कई बार मैंने देखा है रिलेटिव्स इन टर्म्स ऑफ अगर आपके वो, अ, घर पे जैसे रिजल्ट आने वाला है बच्चों का, तो उनका वैसे फ़ोन ना आए पूरे साल, लेकिन रिजल्ट के टाइम पे ज़रूर आएगा।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो, अ, अगर हम, अ, जनरली देखें कि कई बार नेगेटिवली हम बहुत ज़्यादा सोचने लग जाते हैं, चाहे हम दूसरे के लिए सोचें, इवन अपनी खुद की लाइफ के लिए भी हम पॉजिटिव भूल जाते हैं और नेगेटिव ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उस चीज़ को हम कैसे ठीक करें?
हम्म, हम्म। तो एक तो है ना, कोई ना कोई कारण से आपकी वैसी पर्सनालिटी बन गई कि भी हर एक इवेंट में दोनों ही है, है ना।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कि भी नहीं, चाइनीज जो लैंग्वेज है ना, उसमें एक फ्रेज है, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, कहते हैं कि वो स्ट्रेस के लिए यूज किया जाता है और उसके दोनों मीनिंग है।
हम्म। हम्म।
उसका मीनिंग है चैलेंज और थ्रेट, दोनों।
हम्म, हम्म।
तो कि भी तो एक में ही दोनों है।
हम्म, हम्म।
तो ऐसे हर इवेंट में दोनों अच्छा भी है बुरा भी है।
बुरा भी है। हम्म।
बस हमें इतना करना है कि वो अच्छा ढूंढना है।
हम्म, हम्म।
भले वो अच्छा छोटा हो सकता है कि वो अच्छा है, उसको ढूंढ निकालो और बार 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 रिपीट करते रहो उसे।
हम्म। हम्म, हम्म।
हम्म। और ये भी सोचो कि भाई वो बुरा ढूंढ के फायदा नहीं है।
फायदा नहीं है, एग्जैक्टली, हाँ जी।
ये टाइप डी वालों को मैं जनरली क्या कहता हूँ, ऑल्दो ना चेंज करना बहुत मुश्किल है अनलेस दे रियलाइज करे, परंतु हमारे व्यूअर्स जो करना चाहते हैं उनको मैं इतना ही सजेस्ट करूंगा कि अपने आप को डिटैच होकर के ये देखो कि मैंने दस लोगों की गलतियां निकाली, हम्म, क्या उसमें से कोई चेंज हुआ?
हम्म। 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 हम्म।
तो आपको उत्तर मिलेगा एक भी चेंज नहीं हुआ, उल्टा वो आपके प्रति नेगेटिव हो गए, कहीं आपको अवॉइड करने लगे या तो आपके बारे में कुछ बुरा सुनने लगे, व्यक्ति ऐसा है, तो फिर ये सोचो ना क्यों मैं माथा पच्ची करके अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहा हूँ, उससे अच्छा मैं अपनी लाइफ में कुछ प्रोडक्टिव करूं, है ना, जैसा है वैसा है।
हम्म। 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 हम्म।
अगर उसमें आपका संबंध है तब तो ठीक है
हम्म, हम्म।
कि भाई उससे आपका रिलेशन है, तब उसको बोलना पड़ेगा कि भाई सबॉर्डिनेट मिस्टेक कर रहा है, आपने उसको प्यार से समझाया नहीं हुआ तो उसको बोलना पड़ेगा भैया तू ये गलत कर रहा है।
हम्म। हम्म।
बाकी अगर पड़ोस दूसरा कोई है जिससे आपका संबंध नहीं, वो गलत कर रहा है तो क्यों हम टेंशन ले।
हम्म।
कहीं गए सपोज भी आप कहीं शॉप में गए, वहां कुछ गलत लिखा हुआ है, तो डी वाला तुरंत बोलेगा तुम्हारा स्पेलिंग मिस्टेक है।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
भैया तुम्हारा क्या जाता है, उसका मिस्टेक है तो है, वो तुमको तो पूछ नहीं रहा है।
<laughs> हम्म।
कि मैं क्या कहते बोल कि मैं रह नहीं सकता हूँ, वो गलती का वर्णन करे बिगर मैं रह नहीं सकता हूँ, कि इसमें हम अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं।
हम्म। रह नहीं सकता। हम्म।
कहते हैं ना हर विचार शक्ति को ले जाता है, तो यहाँ तो उल्टा वो नेगेटिव एनर्जी है और सामने वाला कुछ एक्सेप्ट नहीं करने वाला है, वापस आपकी नेगेटिव आपको देगा, वो बोले नहीं भी परंतु अंदर तो सोचेगा कि फालतू का मेरी गलतियां दिखा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब तक कोई पूछे नहीं, नहीं बोलो।
अच्छा, इसमें अगर अ, एक चीज़ आती है डिप्रेशन, डिप्रेसिव बिहेवियर, जैसे कई बार अ, लोग नेगेटिव तो सोचते हैं, कई बार डिप्रेसिव बिहेवियर भी देखा गया है कई बार।
हम्म, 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 कैसे?
जैसे अगर अगर आप सुबह उठे, नहीं जैसे आजकल मैं देखती हूँ कहीं लोग आते हैं काउंसलिंग वगैरह के लिए, तो वो यही चीज़ बोलते हैं कि अगर हम सुबह उठते तो हमें कुछ अच्छा नहीं लगता, हमें उठने का मन नहीं करता।
हम्म, हम्म,
तो क्या इसको हम डिप्रेसिव बिहेवियर भी कह सकते हैं?
नहीं, डिप्रेसिव नहीं हो सकता, दूसरे को डिप्रेस करेगा। <laughs> अल्टीमेटली डिप्रेस्ड हो सकता है।
हाँ, हम्म। हम्म, हम्म।
नेगेटिव ढूंढ ढूंढ के नेगेटिव मोड में ही गया, तो कुछ पॉजिटिव तो कर नहीं रहा है, तो उसके लाइफ में प्रोग्रेस नहीं होगा।
हम्म। हाँ। प्रोग्रेस नहीं होगा।
और जब अपनी ओर झांकेगा ना तो उसको लगा अरे मैंने तो कुछ नहीं किया, और डिप्रेस्ड हो सकता है।
हम्म, हम्म।
और एक्चुअली तो साइकोलॉजिकली क्या होता है कि उसने यह भी एक है ना, कहेंगे कि रास्ता ढूंढ निकाला है।
हम्म। हम्म।
अपनी जो कमियाँ हैं उस कमियों पे काम न करना पड़े, इसलिए दूसरों की कमियाँ दिखाओ, तो दूसरों की कमियाँ दिखा के आपको अच्छा फील होता है ना।
हम्म। कमी निकालना। हम्म। हम्म।
जैसे बोला ना, तुम्हारे में है तो भी मैं अच्छा हूँ कहीं, पर तो रॉन्ग है।
कहीं ना कहीं ये इन्फीरियॉरिटी, अ, भी है।
हाँ हाँ, वो कवर करने का, आपकी इंफीरियरिटी को कवर करने का एक रास्ता ढूंढते हैं।
हम्म। हम्म।
उससे तो अच्छा है आप अपनी कमी को देखो और उस पर थोड़ा सा काम करो तो थोड़े दिन में चेंज हो जाएगी, है ना।
हम्म। वर्क हो जाता है।
ये तो आपने सिर्फ उसको कवर कर लिया, वो हुआ तो नहीं।
हम्म, हम्म। हम्म। और अगर, अ, जैसे ये जो टाइप डी पर्सनालिटी है, अगर हमें नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, एक तो एक गलती निकालना, ऐसी पर्सनालिटीज़ में क्या थॉट्स भी नेगेटिव हो सकते हैं कि मतलब कि, अ, हमें ऐसा लगे कि अब होप नहीं है लाइफ में, ये भी होता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं तो वो तो अपना ही कुछ है तब तो ये हो रहा है ना।
हम्म।
एक तो जैसे कहा कि इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, उनकी इंफीरियरिटी को कवर करने के लिए वो कर रहे हैं, और दूसरा उनको जीवन में कुछ अच्छा दिख ही नहीं रहा है, अपने जीवन में भी नहीं दिख रहा है और औरों के जीवन में भी नहीं दिख रहा है।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
और वो गलती ये करते हैं, एक्चुअली करना चाहिए कि अपना पॉजिटिव ढूंढो, तो एटलीस्ट उनका तो बोलना तो बंद हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
यहाँ तो कि अपना वो पॉजिटिव नहीं ढूंढते हैं और औरों का नेगेटिव ढूंढते हैं।
ढूँढने लग जाते हैं।
हाँ, तो आपका तो वैसे ही रहा है ना।
हम्म। हम्म।
ये ऐसा हुआ कि आप अपने घर की सफाई नहीं करते, झाड़ू लेके पड़ोसी के घर में जाते, बोलते मैं सफाई करके देता हूँ तुमको, है ना।
<laughs> हाँ।
तो वो तो यूजलेस है ना, अपने ही घर की सफाई करो पहले।
एग्ज़ैक्टली। हम्म।
वो कोई रियलाइज कर दे ना, वो फिर से अली <laughs> वो एक्सेप्ट करे, अगर थोड़ा लिसन करे कि क्या अंदर में चल रहा है, कुछ तो ऐसी मेरी मैकेनिज्म है, फिर जाँच करे, इंट्रोस्पेक्शन करे तो दूर हो जाएगा।
हम्म। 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 I think it was a wonderful conversation. हमने जो ये टाइप सी और टाइप डी के बारे में किया, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कई बार हम बहुत नेगेटिव सोचते हैं लेकिन हम रियलाइज़ नहीं करते। And on the other hand अगर मैं टाइप सी की बात करूँ, कई बार हम बस बिना सोचे समझे हाँ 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 जी हाँ जी बोलते रहते हैं, लेकिन वो हमारे अंदर सप्रेस हो जाते हैं इमोशंस।
करते हैं, हाँ। हम्म, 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 हम्म,
और, अ, मेरे ख्याल से अगर हम टाइप सी की एक और चीज़ मुझे जो लगती है वो है इंट्रोवर्ट भी हो जाते हैं ये लोग, क्योंकि एक्स-, एक्सप्रेस नहीं कर पाते।
हम्म, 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 हम्म। नहीं कर, हाँ।
तो, इस कन्वर्सेशन में जो मुझे आई थिंक एक मेरे लिए जो टेक अवे है वो ये है कि हमें लिखना चाहिए कि हमारे एक्चुअली में रिएक्शंस क्या हैं in the day over situations.
हम्म hmm
तो हमें एटलीस्ट पता लगेगा कि कहीं हम अपने आप को सप्रेस तो नहीं कर रहे, कहीं हम नेगेटिव तो नहीं सोचते, तो उसके हिसाब से हम वर्क कर सकते हैं अपने ऊपर।
ट्रू कर रहे हैं, करते हैं अल्टीमेटली।
Thank you so much doctor Girish.
Om Shanti.
Om Shanti. तो दर्शकों, आज हमने बात करी type C and type D personalities के ऊपर, क्या होती हैं आखिरकार ये। और मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी है वो लगी है डॉक्टर अली अप्रोच, जिसके अंदर एक्सेप्ट करना, लिसनिंग स्किल्स अपनी अच्छी करना और लास्टली इंट्रोस्पेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए ऐसी ही कुछ इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशंस के लिए। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं हमारे लिखे नंबर्स पे। Thank you. Om Shanti.
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindagi Bane Aasan, Brahmakumaris Godlywood Studio, Shantivan, Abu Road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.